आईशा ने मुनावर को कहा फेक तो अंकिता ने मुनावर को एक खिलाफ उगला जहर वेलकाम तो दा हंगामा स्टूडियो अंकिता और आईशा कोने में बैठ कर बाते कर रहे होते हैं वहीं अंकिता आईशा से कहती है मुन्नावर की छोटी छोटी चीजे मुझे हट करती है और मुन्नावर का वो हट मैं अपने उपर लेना नहीं चाहती क्योंकि मुझे पता था मुन्ना ऐसा ही है वहीं अंकिता ऐसा से बोलती है तेरे साथ भी इतना कुछ हुआ ना मैं मुन्ना को बताती थी सिखाती थी मैं हमेशा खड़ी थी मुन्ना के साथ लेकिन मुन्ना ने तेरे साथ भी गलत किया आशा बोलती है फेक है ये उसका जो सौरी सौरी था वो टॉपिक को खतम करने के लिए था वहीं अंकिता कहती है कि मुझे पता था मैं मुन्ना की सरकत पर कभी गलत नहीं थी आशा कहती है मुन्ना को किसी से कुछ लेना देना नहीं है वहीं अंकिता बोलती है विकेंड के वार पर मुन्ना ऐसा चहरा बना लेता है जैसे सामने वला ही गलत है बचानने ही नहीं आता कि मुन्ना गलत है genuinely मुन्ना मेरे बारे में क्या सोचता है अंकिता कहती है मुन्ना को हार बरदास्त नहीं है वहीं अंकिता बोलती है मुन्ना को लगता है वो कहीं गलत नहीं है और smart है बहुत आशा बोलती है रिष्टों में ऐसे ही होता है अंकिता जी आप कितने भी effort लगा दो आपको पता ही नहीं चलेगा कि सामने वाले के मन में क्या है वह अंकिता बोलती है मैं यहां सब को समझ पाई लेकिन मुन्ना को नहीं समझ पाई मुन्ना कुछ छुपा हुआ लगता है मुन्ना दिखाता है कि वो बरदास्त कर रहा है जो उसके साथ हो रहा है अंकिता बोलती है मुन्ना बहुत हड भी कर रहा है लोगों को हम भी तुझे सहन कर रहे है तेरी लाइफ में जिस पर आईशा मुन्नावर को फेक बोलती दिखी अंकिता कहती है मेरी नजर में मुन्नावर अब कुछ भी नहीं है हो गया जो होना था इस तरह से कई सारी बाते आईशा और अंकिता आधी भी करते नज़र आई मुन्ना के खिलाप बोलते नज़र आई तो दोस्तों अंकिता के पर आप क्या खहना चाहते हो अपनी राए हमें कॉमेंट में जरूर बताए बॉलवी टीवी शोज और बिग बॉस से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए लाइक फॉलो और सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को जरूर दबाया